होना चाहिए इस देश से। अगर नहीं होगा तो देश जो हाल श्रीलंका में हुआ है वही हाल यहाँ होने
आपको क्या लगता है जो पाँच राज्यों में चुनाव हुआ है, चार राज्यों में जीत कर आई है बीजेपी, तो इसको आप कैसे कह सकते हैं कि बीजेपी ने कुछ काम नहीं किया? वोट दिया तभी तो बीजेपी बनी। सुप्रीम कोर्ट के वकील,
ये सारी चोरी, डकैती और बेईमानी आरएसएस भारतीय जनता पार्टी की मनुवादी सरकार कर रही है। आपने मुझे रोक दिया, नहीं तो मैं अभी आपको गिनवाता जाता। ये किया जाएगा Gyanvapi Masjid में एक कोर्ट के माध्यम से भी, एक वकील साहब के माध्यम से, जिन्होंने जिनके ऊपर कोर्ट ने भरोसा करके उनको कमिश्नर बनाया कोर्ट में, उनके माध्यम से एक इतना बड़ा झूठ देश के सामने स्थापित किया गया कि वहाँ पर शिवलिंग मिला है। ये कोरा बिल्कुल झूठ है।
आपका कहना है कि मुस्लिम विरोधी पार्टी है, लेकिन कुछ बीजेपी नेताओं का एक वीडियो वायरल होता है, उसमें कह रहे हैं कि हम हिंदू राष्ट्र बना कर रहेंगे। इसमें कितनी सच्चाई है? क्या बन सकता है कानूनी तौर पर, जिस तरह से कानून
तो ये लोग मनुस्मृति लागू करा ही देंगे, हिंदू राष्ट्र बना ही लेंगे, भारत का संविधान ख़त्म करके। तो इसलिए हमें सबको खड़े होके चार सुप्रीम कोर्ट के जो सिटिंग जजेस थे उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये बोला कि हम लोगों के ऊपर दबाव है और जनता हमारी मदद के लिए है। तो ये तो जग जाहिर बात है कि सब इन संस्थानों पे, अदालतों पे भी प्रेशर है बहुत ज़्यादा और वो खुल के काम नहीं।
नमस्कार, ND HARYANA चैनल पर आप सभी का स्वागत करते हैं। हमारे साथ सुप्रीम कोर्ट के वकील लाउड स्पीकर लाउड स्पीकर के ऊपर बात चली थी और कहीं ना कहीं अब मंदिर मस्जिदों के अंदर वो बात जाती दिखाई दी। हमारे साथ वकील साहब हैं, उनसे बातचीत करेंगे कानूनी तौर पर कि Gyanvapi Masjid का जो भी फिलहाल मुद्दा चल रहा है उसको लेकर के क्या चल रहा है, क्योंकि जब उसकी इंक्वायरी हुई कि कहीं ना कहीं उसमें शिवलिंग लिख रहा और मुस्लिम पक्ष का ये कहना है कि वो फुहारा है। आइए तमाम मुद्दों पर बात करेंगे, ये रिजल्ट कहाँ तक पहुँचने वाला है। सर सबसे पहले नमस्कार, हमारे स्वागत है हमारे चैनल।
नमस्कार जी।
सर क्या कहना चाहेंगे, ज्ञानवापी जो मस्जिद है पूरा ट्रेंड मुद्दा है पूरे भारत देश में, तो इसको लेकर के आप क्या कहेंगे? वहाँ पर जो मंदिर था या मस्जिद था, इसको लेकर आप क्या कहेंगे?
एक पैंगोंग सो नाम की झील है भारत की धरती पर, उस पर चाइना दूसरा पुल बना रहा है वहाँ पे, ताकि उसकी जो आर्मी है वो आराम से भारत की धरती पर और अंदर बहुत आराम से आ सके। एक और मुद्दा है कि भारत देश में डब्ल्यू एच ओ ने ये कहा है कि करीब 50 लाख लोग कोरोना से मर गए थे। एक और मुद्दा है कि इन्फ्लेशन, देश में महंगाई की दर आज तक की हिस्ट्री में सबसे ज़्यादा है। एक और मुद्दा है कि आज तक की हिस्ट्री में पेट्रोल और डीजल के दाम सबसे ज़्यादा है। एक और मुद्दा है कि बेरोज़गारी आज तक की हिस्ट्री में भारत की सबसे ज़्यादा है। एक और मुद्दा है कि भारत का जो फॉरेन एक्सचेंज है, यानी कि विदेशी मुद्रा जो है, वो बहुत तेज़ी से कम हो रही है। एक और मुद्दा है कि चाइना से हमारा ट्रेड डेफिसिट, यानी कि जो व्यापार होता है वो बहुत चाइना को 80 परसेंट लाभ होता है और 20 परसेंट लाभ हमें होता है।
ये तो कोई इंपॉर्टेंट सुनो मेरे बात, आपने बहुत बहुत काफ़ी मुद्दे गिना दिए, लेकिन मैं कहूँगा इनमें से कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि 2024 में फिर चुनाव कैसे जीतेगी बीजेपी?
एक और मुद्दा है, मैं यही कह रहा ना, ये सारी चोरी, डकैती और बेईमानी आरएसएस भारतीय जनता पार्टी की मनुवादी सरकार कर रही है। आपने मुझे रोक दिया, नहीं तो मैं अभी आपको गिनवाता जाता किस तरीके से पूरे देश को लूटा जा रहा है। अंबानी, अडानी और अपने कुछ पाँच दस मित्रों को कैसे अमीर बनाया जा रहा है। वो दुनिया के पाँचवें सबसे बड़े अमीर बन गए और देश की जनता जो है वो दुनिया की सबसे गरीब जनता बन गई। इन सब चीज़ों को छुपाने के लिए क्या किया जाएगा? ये किया जाएगा Gyanvapi Masjid में एक कोर्ट के माध्यम से भी, एक वकील साहब के माध्यम से, जिन्होंने जिनके ऊपर कोर्ट ने भरोसा करके उनको कमिश्नर बनाया कोर्ट का, उनके माध्यम से एक इतना बड़ा झूठ देश के सामने स्थापित किया गया कि वहाँ पर शिवलिंग मिला है। ये कोरा बिल्कुल झूठ है ये, और ये उन वकील साहब के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने की ताकत जो लोग हैं इस पक्ष के उनको होनी चाहिए। सबसे बड़ी गलती उनकी है और उनके अगर इन्वेस्टिगेशन की जाएगी तो उनके तार मनुवादी ताकतों से, आरएसएस से और बीजेपी से निकलेंगे। अब इस मुद्दे को आपने भी कह दिया कि वहाँ पे कहीं ना कहीं शिवलिंग निकला है, तो ये जो मिथ्या फैलाई जाती है उसी के बेस पे इनकी सारी राजनीति है। तो अब सारा देश जो मैंने मुद्दे बताए उसे भूल कर, इनकी गलतियों को भूल कर सब इस चीज़ के पीछे लग जाएगा और ये लूट मचाते रहेंगे, डकैतियाँ डालते रहेंगे, चोरी करते रहेंगे, देश को बर्बाद करते रहेंगे। चाइना और पाकिस्तान के साथ एक तरह से हाथ मिला के देश को ये कमज़ोर कर रहे हैं। यही एक मुद्दा है, दूसरा कोई मुद्दा नहीं है। भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस के लोगों को का बायकॉट होना चाहिए इस देश से। अगर नहीं होगा तो देश जो हाल श्रीलंका में हुआ है वही हाल यहाँ होने वाला है। झूठ बोलने वाला प्रधानमंत्री तो, तो ऐसी मिट्टी का बना हुआ है, तो ऐसी मिट्टी का तो ऊपर वाला किसी को भी ना बताए, जो अपने साथ नहीं अपने दोस्तों के साथ तो सारा देश लूट के उनके दोस्तों को दे रहा है, लेकिन देश की जनता के साथ इतना बड़ा धोखा कर रहा है, ऐसा प्रधानमंत्री तो ऊपर वाला कभी और ऐसी मिट्टी का तो ऊपर वाला कभी किसी को ना बनाए।
सर, सोशल मीडिया पे जिस तरह से प्रधानमंत्री की मतलब विरोध किया जाता है और जो बड़ी मीडिया है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, कहीं ना कहीं उस पर बीजेपी का प्रचार किया जाता है, मोदी की तारीफ की जाती है, तो आपको क्या लगता है जो पाँच राज्यों में चुनाव हुए हैं, चार राज्यों में जीत कर आई है बीजेपी, तो इसको आप कैसे कह सकते हैं कि बीजेपी ने कुछ काम नहीं किया? वोट दिया तभी तो बीजेपी बनी।
देखिए, ये चुनाव और ये चुनाव जीते जा रहे हैं, इसमें सबसे बड़ा हाथ ईवीएम का है, ईवीएम के घोटाले का है और जो दूसरे राजनीतिक घोटाले हो रहे हैं जिसमें ये जो मीडिया है, आपराधिक मीडिया जो मेन स्ट्रीम मीडिया कहलाती है, उसको अपने चंद मित्रों के हाथ में गिरवी रख दिया गया है। ये अडानी अंबानी ही सारी मीडिया को कंट्रोल कर रहे हैं आजकल। और जो पूरा सिस्टम जो सारा जो देश के संस्थान हैं, संस्थाएँ हैं, उनको कमज़ोर करके मनुवादी मानसिकता के लोगों को घुसाया जा रहा है, यहाँ तक कि लेटरल एंट्री के ज़रिए भी घुसाया जा रहा है। ये सब देश को खोखला करने का काम किया जा रहा है और उसी माध्यम से ये जो आपस में जनता को लड़ाया जा रहा है, मुसलमानों के प्रति नफ़रत पैदा की जा रही है, ये जो छल कपट है, ये इलेक्शन में भी छल कपट माना जाता है, ये इलेक्टोरल फ्रॉड है, ये इलेक्टोरल ऑफेंसेस हैं, यानी कि ये कानून की नज़र में इलेक्शन के तहत जो लॉज कानून बने हैं उसका अपराध है। तो ये इसी के माध्यम से चुनाव जीतते हैं।
आपका कहना है कि मुस्लिम विरोधी पार्टी है, लेकिन कुछ बीजेपी नेताओं का एक वीडियो वायरल होता है, उसमें कह रहे हैं कि हम हिंदू राष्ट्र बना कर रहेंगे। इसमें कितनी सच्चाई है? क्या बन सकता है कानूनी तौर पर, जिस तरह से कानूनों की किताबें आप
भारत का बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का संविधान ख़त्म करने की ही इनकी मेन प्लानिंग है, मनुस्मृति दोबारा लागू करने की ही इनकी मेन प्लानिंग है। इसमें मुझे कोई शक और शुबे की गुंजाइश नहीं है। यदि देश का S C, S T, O B C और जो अल्पसंख्यक समाज है नहीं जागेगा, नहीं उठ खड़ा होगा और इन आरएसएस और बीजेपी के मनुवादी मानसिकता के लोगों को बेनकाब नहीं करेगा, तो ये लोग मनुस्मृति लागू करा ही देंगे, हिंदू राष्ट्र बना ही लेंगे, भारत का संविधान ख़त्म करके। तो इसीलिए हमें सबको खड़े होके, देश की साढ़े बानवे परसेंट जनता को खड़े होके इनका इनका मुकाबला करना चाहिए, इन्हें बेनकाब करना चाहिए, एक्सपोज करना चाहिए और इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी करनी चाहिए।
बिल्कुल सर, जो ये ज्ञानवापी लास्ट सवाल है मेरा, Gyanvapi Masjid का आपने मुद्दा कहा है कि कहीं ना कहीं कोर्ट क्यों नहीं उनको फटकार लगाता सरकार को, इसको बात करते हैं। देखो, हर जो जिम्मेवार है सरकार ही होगी जिम्मेवार की, क्योंकि अभी पक्ष में सरकार है।
कोर्ट भी आजकल, जैसे मैंने कहा, सभी संस्थान जो हैं मनुवादी मानसिकता के लोगों ने सभी संस्थानों पे प्रेशर यानी कि दबाव बना रखा। चार सुप्रीम कोर्ट के जो सिटिंग जजेस थे उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये बोला कि हम लोगों के ऊपर दबाव है और जनता हमारी मदद के लिए है। तो ये तो जग जाहिर बात है कि सब इन संस्थानों पे, अदालतों पे भी प्रेशर है बहुत ज़्यादा और वो खुल के काम नहीं कर पा रहे हैं। इसीलिए इस मनुवादी व्यवस्था को हम सब लोगों को मिलकर मुकाबला करना होगा।
बिल्कुल, तो हमारे साथ वकील साहब से तमाम मुद्दों पर बात की, तो आप क्या कहना चाहेंगे, क्या भारत हिंदू राष्ट्र बन सकता है? इसके लिए आप कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं अपनी राय मेंशन। तो तब तक बनी रहेगा ND HARYANA चैनल पर। नमस्कार, जय हिंद, भारत माता की जय।